हेलो एवरीवन, FINALRevision में आपका स्वागत है और मैं हूं Yash. आज की वीडियो में हम मूल अधिकारों या FUNDAMENTAL RIGHTS से संबंधित सारे टॉपिक्स देखेंगे। देखिए, संविधान के दर्शन में तीन चीज़ें आती हैं, जिसमें प्रस्तावना की बात हमने कर ली, आज मूल अधिकार को देख लेंगे और अगले लेक्चर में राज्य के नीति निर्देशक तत्व भी कवर होंगे। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं FUNDAMENTAL RIGHTS के साथ। हमारे संविधान में मूल अधिकार अमेरिकी संविधान से प्रेरित हैं। इनके लिए एक समिति भी बनी थी जिसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। लेकिन उसके बाद भी मूल अधिकारों की पुनः जांच परख के लिए उप समिति भी बनाई गई थी जिसके अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। अब अमेरिका के जो मौलिक अधिकार हैं ना, उनमें किसी भी प्रकार के प्रतिबंध नहीं है, इसलिए उन्हें निरपेक्ष अधिकार कहा जाता है। लेकिन उसके विपरीत भारतीय संविधान के मौलिक अधिकार अनेक प्रतिबंधों के साथ हैं, इसलिए इन्हें सापेक्षिक अधिकार कहा जाता है। आप जानते हैं कि मौलिक अधिकार और वैधानिक अधिकार या कानूनी अधिकार में क्या अंतर है। तो ये दोनों ही अधिकार कानून के द्वारा संरक्षित और न्यायालय के द्वारा बाध्यकारी हैं, लेकिन इनमें अंतर यह है कि जब कानूनी अधिकारों का उल्लंघन होता है तो निचले न्यायालय और सामान्य प्रक्रिया के माध्यम से इनमें कार्यवाही होती है। लेकिन जब मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो सीधे आर्टिकल 32 के तहत उच्चतम न्यायालय में विशिष्ट रिटों के माध्यम से कार्यवाही की जाती है। इसके अलावा कानूनी अधिकारों में परिवर्तन विधायिका द्वारा बनाए गए सामान्य कानूनों के माध्यम से हो सकता है, लेकिन मौलिक अधिकारों में परिवर्तन के लिए संविधान संशोधन करना पड़ता है। अब कानूनी अधिकारों में सभी कानूनी अधिकारों को पूर्णतः समाप्त और उन्हें अंशतः परिवर्तित किया जा सकता है, लेकिन केशवानंद भारती मामले के पश्चात उन मौलिक अधिकारों को संसद या विधानसभाएं संशोधित या परिवर्तित नहीं कर सकती जो संविधान के आधारभूत ढांचे से संबंधित हैं। आगे मौलिक अधिकारों को आपातकाल के अतिरिक्त कभी भी निलंबित नहीं किया जा सकता, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के अनुसार आपातकाल में भी आर्टिकल 20 और 21 के प्रावधान यथास्थिति बने रहेंगे। अब हमारे संविधान में भाग 3 के आर्टिकल 12 से आर्टिकल 35 तक मौलिक अधिकारों का वर्णन है। हमारे मौलिक अधिकारों की विशेषताएं यह है कि मौलिक अधिकार व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास और उनकी क्षमताओं के विकास के लिए महत्वपूर्ण है। मूल अधिकार हमें राज्य के विरुद्ध प्राप्त होते हैं, मतलब मूल अधिकार राज्य की तुलना में व्यक्ति को प्राथमिकता देते हैं, जिसमें हमें आर्टिकल 32 के तहत डायरेक्ट उच्चतम न्यायालय में प्रवेश मिलता है अपने अधिकारों को संरक्षित करने के लिए। मतलब यहाँ पर राज्य मूल अधिकारों का संरक्षण कर रहा है, इसलिए मूल अधिकार साध्य हैं और सरकार इसे संरक्षित करने का एक साधन है। अब आगे देखिए कि मौलिक अधिकार की शुरुआत राज्य की परिभाषा से हुई है, क्योंकि ये हमें राज्य के विरुद्ध ही प्राप्त होते हैं। तो आर्टिकल 12 में राज्य से अभिप्राय कुछ इस तरह की संस्थाओं से है, जैसे भारत सरकार एवं संसद, प्रत्येक राज्य की विधायिकाएं और सरकार, सभी प्रकार के स्थानीय शासन और अन्य संस्थाएं। इनके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि राज्य की सभी एजेंसियां अथवा प्राधिकरण भी राज्य की श्रेणी में आएंगे, जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी, एम्स आदि। अब निजी संस्थाएं इसके अंतर्गत नहीं आती, इसलिए 1991 के बाद जो एलपीजी रिफॉर्म्स हुए उसमें प्राइवेटाइजेशन तेजी से बढ़ रहा है, इसलिए मौलिक अधिकारों का दायरा भी सीमित होता जा रहा है।
आगे है आर्टिकल 13 जो मूल अधिकार और विधि में संबंध की बात करता है। आर्टिकल 13 में विधि शब्द की व्याख्या की गई है, जिसके अनुसार मूल अधिकारों और संविधान के निर्माण के पहले की विधियाँ या पूर्व संवैधानिक विधियों के बीच टकराव होता है तो मूल अधिकार पूर्व संवैधानिक विधियों को ढक लेंगे, जिसे न्यायपालिका ने आच्छादन का सिद्धांत या प्रिंसिपल ऑफ इक्लिप्सिस कहा है। आर्टिकल 13 का क्लॉज 1 कहता है कि राज्य के द्वारा ऐसी किसी विधि का निर्माण नहीं किया जाएगा जो भाग 3 में वर्णित मूल अधिकारों के विरुद्ध या प्रतिकूल हो। ऐसी विधियों को न्यायपालिका द्वारा असंवैधानिक घोषित कर दिया जाएगा। हाँ, अब यदि किसी कानून का कोई पर्टिकुलर एक हिस्सा या भाग मूल अधिकारों के विरुद्ध है तो न्यायपालिका उसी भाग को असंवैधानिक घोषित करेगी, ना कि पूरी विधि को। इसमें न्यायपालिका के द्वारा विधि के अवैध और वैध भागों के बीच अलगाव किया जाता है, जिसे पृथक्करण का सिद्धांत या प्रिंसिपल ऑफ सेवरेबिलिटी कहते हैं, जिसका उल्लेख आर्टिकल 13 के क्लॉज 2 में है। आर्टिकल 13 के क्लॉज 3 में विधि की परिभाषा है। इसमें विधियों में अध्यादेश, उपनियमन, विनियमन, प्रथा और अधिसूचना सभी सम्मिलित होते हैं। इसके अलावा किसी अधिकारी के द्वारा निर्मित भी विधियाँ इसमें आती हैं। चलिए आगे जानते हैं मूल अधिकारों के विभिन्न प्रकारों के बारे में। इन्हें 7 भागों में विभाजित किया गया था, लेकिन 44वें संविधान संशोधन 1978 के माध्यम से संपत्ति के अधिकार को वैधानिक अधिकार बना दिया गया। इसके बाद मूल अधिकारों में 6 भाग रह गए। इसमें पहला है समानता का अधिकार, जो है आर्टिकल 14 से आर्टिकल 18। सबसे पहले आर्टिकल 14 आता है, जिसमें विधि के समक्ष समानता और विधियों का समान संरक्षण आता है। विधि के समक्ष समानता क्या होती है? Equality before law. तो विधि के समक्ष समानता का अधिकार ब्रिटिश विचारक डाइसी के विचारों में निहित है। यह विचार ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। इसका मतलब है कि सभी व्यक्तियों पर एक समान विधि लागू होगी। किसी भी व्यक्ति में पद, प्रतिष्ठा, धन, संपत्ति, भूमि और वंश आदि के आधार पर नागरिकों में विभेद नहीं होगा। कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं है और कानून के उल्लंघन में दंडित भी किया जाएगा। आगे जानते हैं कि विधियों का समान संरक्षण क्या है, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। चूंकि भारत एक विषमतामूलक समाज है, यहाँ एक समान विधि का निर्माण करना समानता नहीं है। यह समानता का सकारात्मक विचार है क्योंकि इससे वंचित लोगों को संरक्षित करने का प्रयत्न किया जाता है। यह अमेरिकी संविधान से लिया गया है। इसमें सामाजिक परिस्थितियों के आधार पर कानून में विभेद किया जा सकता है। इसी के तहत न्यायालय ने महिलाओं, बच्चों और सामाजिक रूप से पिछड़े व्यक्तियों के लिए अलग कानून बनाने को स्वीकारा है। सुप्रीम कोर्ट ने ही ऐतिहासिक निर्णय में किन्नरों को तीसरे लिंग का दर्जा दिया है और कहा है कि किन्नरों को प्राप्त अधिकार सामाजिक और जैविक आधार पर निर्धारित नहीं है, बल्कि यह मानवाधिकार का मुद्दा है। अब एक पॉइंट जरूर याद रखिएगा, विधि के समक्ष समानता जो है वह नकारात्मक है क्योंकि राज्य व्यक्तियों के लिए सुविधा प्रदान नहीं करता इसमें, और विधि का समान संरक्षण सकारात्मक है क्योंकि वंचित वर्गों का राज्य के द्वारा संरक्षण किया जाता है इसमें।
अब विधि के समक्ष समानता का अपवाद कौन सा है? तो इसमें आर्टिकल 361 के अंतर्गत राष्ट्रपति और राज्यपाल दोनों को ही विधि के समान संरक्षण से छूट प्राप्त है। राष्ट्रपति और राज्यपाल दोनों को ही अपने कार्यों और शक्तियों के प्रयोग के लिए न्यायपालिका के समक्ष उत्तरदायी नहीं ठहराया जा सकता। दोनों के विरुद्ध कार्यकाल के दौरान किसी भी प्रकार का दांडिक और आपराधिक मामला शुरू नहीं किया जा सकता है। हाँ, लेकिन राष्ट्रपति और राज्यपाल पर उनके कार्यकाल के दौरान या बाद में उनके व्यक्तिगत कार्यों के लिए सिविल कार्यवाही शुरू की जा सकती है, लेकिन इससे पहले उसे दो महीने पूर्व का नोटिस देना होता है, जिसमें व्यक्ति का नाम, पता और राष्ट्रपति या राज्यपाल के विरुद्ध कार्यवाही के कारण का उल्लेख होना चाहिए। चलिए अब बात करते हैं आर्टिकल 15 के बारे में, जो बात करता है कि धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग तथा जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव से निषेध है। ये आर्टिकल 15 का क्लॉज 1 है। यह अनुच्छेद राज्य के विरुद्ध है। इसमें केवल शब्द का प्रयोग किया गया है, जिसका मतलब है कि शैक्षणिक योग्यता और शारीरिक मापदंड के आधार पर व्यक्तियों के साथ भेदभाव किया जा सकता है। इसमें किसी भी स्थान पर भेदभाव नहीं हो सकता, जैसे दुकान, सार्वजनिक भोजनालय, होटल, सार्वजनिक मनोरंजन के स्थान, कुएँ, तालाब, स्नानागार, सड़क, सार्वजनिक रिजॉर्ट, राज्य वित्त द्वारा संचालित संस्थानों के स्थान आदि में भेदभाव नहीं किया जा सकता। अब आर्टिकल 15 में कुछ तार्किक भेदभाव करना भी उचित ठहराया गया है। इसमें पहला है आर्टिकल 15 का क्लॉज 3, जिसके अनुसार राज्य महिलाओं और बच्चों के उत्थान के लिए विशेष उपाय करेगा और राज्य इनके संरक्षण और विकास के लिए विशेष सुविधाएँ भी प्रदान करेगा। विशेष उपायों में शैक्षणिक, आर्थिक और वैधानिक सभी प्रकार के प्रावधान शामिल हैं, लेकिन ये सभी प्रावधान समानता के सिद्धांतों के विरुद्ध नहीं है। अगला तार्किक भेदभाव आता है आर्टिकल 15 के क्लॉज 4 के तहत सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जातियों और जनजातियों के उत्थान के लिए राज्य विशेष प्रावधान कर सकता है। राज्य द्वारा किए जाने वाले प्रावधान या कार्य विधि के समक्ष समानता का उल्लंघन नहीं माने जाएँगे। अब चूँकि ये जातियाँ सदियों से दमित और सामाजिक विकास के निम्न स्थान पर रहती हैं, इसलिए उनका उत्थान और विकास के लिए राज्य आवश्यक संरक्षण प्रदान कर सकता है। अगला आता है आर्टिकल 15 का क्लॉज 5। इसके तहत राज्य अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों को शैक्षणिक संस्थाओं में प्रवेश के लिए आरक्षण दे सकता है। अब मंडल आयोग की रिपोर्ट के आधार पर 1990 में वीपी सिंह सरकार द्वारा सेवाओं में पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया। वर्ष 2006 में मानव संसाधन मंत्री अर्जुन सिंह के द्वारा शैक्षणिक संस्थाओं में आरक्षण की घोषणा की गई। यह आरक्षण तिरानवेवें संविधान संशोधन अधिनियम 2006 के माध्यम से आर्टिकल 15 का क्लॉज 5 जोड़ा गया। वर्ष 2004 के पश्चात सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जाति तथा जनजाति के लिए केंद्रीय शैक्षणिक संस्थाओं में आरक्षण की व्यवस्था की गई, चाहे वे संस्थाएँ राज्य के द्वारा अनुदान प्राप्त करती हों या नहीं। मतलब आरक्षण निजी शैक्षणिक संस्थाओं के लिए भी है, लेकिन अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थाओं पर यह आरक्षण लागू नहीं होगा।
आगे है आर्टिकल 16 जो लोक नियोजन में अवसर की समानता की बात करता है। राज्य के अंतर्गत नियुक्तियों और रोजगार में सभी नागरिकों को अवसर की समानता प्रदान की जाएगी। नियुक्ति का मतलब है सेवाओं में प्रवेश सुनिश्चित करना और रोजगार के अवसर का मतलब है सेवाओं में प्रवेश के बाद वेतन, भत्ते और विभिन्न सुविधाओं में भी समानता रखना, जिसे रोजगार में समानता कहा जाता है। यह आर्टिकल 16 का क्लॉज 1 है। हाँ, लेकिन अब इन नियुक्तियों में शैक्षणिक योग्यता, शारीरिक क्षमता, तकनीकी योग्यता आदि के आधार पर भेदभाव किया जा सकता है, जो कि तार्किक और आवश्यक है। आर्टिकल 16 के क्लॉज 2 के अनुसार यह सुविधा निजी कंपनियों और सरकारी सेवाओं दोनों के लिए है। आगे है आर्टिकल 16 का क्लॉज 3। इसमें कहा गया है कि संसद विधि द्वारा राज्य विशेष को यह अधिकार दे सकती है कि वह सरकारी सेवाओं में किन्हीं कर्मचारियों के वर्गों के रोजगार और नियुक्ति के लिए निवास के आधार पर अपने राज्य के निवासियों को प्राथमिकता दे सकती है। इसमें भर्ती प्रक्रियाओं में निवास की शर्त लगाई जा सकती है, लेकिन यह अधिकार सिर्फ संसद को है, राज्य विधानमंडल को नहीं है। अगला है आर्टिकल 16 का क्लॉज 4। इसमें राज्य पिछड़े वर्गों को राज्य के अंतर्गत नियुक्ति और रोजगार में आरक्षण प्रदान करेगा और राज्य द्वारा पिछड़े वर्गों को आरक्षण तभी दिया जाएगा जब उस वर्ग को राज्य के अधीन सेवाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व न मिला हो और वह वर्ग सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ा हो। अब पिछड़ेपन की पहचान के लिए कौन-कौन से आयोग गठित हुए उनके बारे में देखते हैं। तो आर्टिकल 340 के अंतर्गत राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों की दशाओं की जानकारी और उनकी समस्याओं को दूर करने के लिए एक आयोग की नियुक्ति करेगा। स्वतंत्रता के बाद पिछड़े वर्ग की पहचान के लिए काका कालेलकर आयोग की स्थापना 1953 में हुई। इसने केवल जाति को आधार नहीं मानने की सिफारिश की थी, लेकिन इनकी सिफारिश मानी नहीं गई। फिर 1979 में मंडल आयोग की स्थापना हुई, जिसकी नियुक्ति जनता पार्टी सरकार के द्वारा की गई थी। इन्होंने पिछड़े वर्गों की पहचान के लिए सामाजिक, शैक्षणिक और आर्थिक संकेतकों के प्रयोग की सिफारिश की। इसने जाति को ही आधार माना था और इसी के चलते वर्ष 1990 में केंद्र सरकार ने मंडल आयोग की सिफारिशें लागू कर दी। जाति को ही सामाजिक और शैक्षणिक पिछड़ेपन का आधार माना और सरकार ने पिछड़े वर्गों को 27% आरक्षण देने की घोषणा की, लेकिन अन्य वर्गों ने सरकार का विरोध किया। साथ ही उन्नीस सौ इक्यानवे में नरसिंह राव सरकार ने ऊंची जाति के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए 10% आरक्षण लागू करने की घोषणा की थी, लेकिन इस पर भी विवाद हुआ। इसी के चलते न्यायालय में इन विवादों को इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ के रूप में चुनौती दी गई, जिसे लोकप्रिय रूप में मंडलवाद कहा जाता है। इसके इसके बाद 1992 के ऐतिहासिक निर्णय में कुछ इस तरह से मुद्दों का समाधान हुआ। इनमें पिछड़े वर्ग से अभिप्राय है सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ी जातियों से, और संविधान में भी पिछड़ापन आर्थिक नहीं है। हाँ, लेकिन इन पिछड़े वर्गों को एक ही समूह में शामिल करना तार्किक नहीं होगा, इसीलिए क्रीमी लेयर का प्रावधान लाया गया था। और इस क्रीमी लेयर के निर्धारण के लिए भी पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया था, जिसकी सलाह से संघ सरकार द्वारा क्रीमी लेयर का निर्धारण किया जाता है।
इंदिरा साहनीवाद में आरक्षण की उच्चतम सीमा के बारे में कहा गया कि आरक्षण की उच्चतम सीमा 50 परसेंट होगी। प्रत्येक वर्ष भरी जाने वाली रिक्तियों में आरक्षण प्रदान करते समय आर्टिकल 335 के अनुसार सेवाओं में दक्षता और कुशलता बनाए रखी जानी चाहिए। 50 परसेंट से ज़्यादा आरक्षण सेवाओं में कुशलता के विरुद्ध होगा। आगे आता है प्रोन्नति में आरक्षण। तो न्यायालय के निर्णय के अनुसार अनुसूचित जाति और जनजातियों के प्रोन्नति में आरक्षण को निरस्त कर दिया गया है। आगे बात करें आर्थिक पिछड़ेपन की, तो न्यायालय ने पूर्व के निर्णय में तो इसे निरस्त कर दिया था, लेकिन वर्तमान में 10 परसेंट की दर से आर्थिक आरक्षण दिया जा रहा है। न्यायालय ने आगे ले जाने के नियम या कैरी फॉरवर्ड रूल के बारे में कहा कि आरक्षित वर्गों के रिक्त पदों को अगले वर्ष भरा जाएगा, परंतु आरक्षण की उच्चतम सीमा 50 परसेंट से अधिक नहीं होनी चाहिए। अब एक नोट याद रखिएगा कि न्यायालय ने जो पदोन्नति पर आरक्षण को अस्वीकार किया था, उसके विरुद्ध में सरकार ने सेवेंटी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1995 पास किया और आर्टिकल 16 के क्लॉज 4 का में यह व्यवस्था की कि अनुसूचित जातियों और जनजातियों को प्रोन्नति में आरक्षण दिया जाना वैधानिक है। आगे है विकलांगों के लिए आरक्षण। तो उच्चतम न्यायालय ने केंद्र सरकार और राज्य सरकार को आदेश दिया कि विकलांगों को सभी प्रकार की नौकरियों में तीन परसेंट का आरक्षण दिया जाएगा, लेकिन यह आरक्षण फिफ्टी परसेंट की सीमा से अधिक नहीं होना चाहिए। अब अगला आर्टिकल है आर्टिकल 17, जिसमें अस्पृश्यता के अंत की बात कही गई है। आर्टिकल 17 व्यक्ति और राज्य दोनों के विरुद्ध उपलब्ध है। अस्पृश्यता शब्द का उल्लेख संविधान में नहीं है, क्योंकि न्यायालय ने अस्पृश्यता शब्द को ऐतिहासिक करार दिया है, जहां जन्मजात कारणों से कुछ लोगों या जातियों को निम्न समझा जाता है। अब अस्पृश्यता निवारण के लिए सरकार ने अस्पृश्यता निवारण अधिनियम 1955 लागू किया और इसी से संबंधित सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1976 भी सामने आया। अगला आर्टिकल है 18, उपाधियों का अंत। स्वतंत्र भारत में शैक्षणिक संस्थाओं और सैन्य प्रयोजनों के अलावा राज्य द्वारा उपाधियों को प्रदान करने पर प्रतिबंध है, क्योंकि उपाधियां एक प्रकार के समाज में विषमता पैदा करती हैं। यह आर्टिकल 18 का क्लॉज 1 है। आर्टिकल 18 के क्लॉज 2 के अनुसार कोई भी भारत का नागरिक विदेशी राज्य से उपाधि ग्रहण नहीं करेगा। आर्टिकल 18 के क्लॉज 3 के अनुसार कोई विदेशी व्यक्ति जो भारत में काम कर रहा है वह राष्ट्रपति की अनुमति के बिना किसी और विदेशी राष्ट्र से उपाधि ग्रहण नहीं कर सकता। आर्टिकल 18 के क्लॉज 4 के अनुसार ऐसा व्यक्ति जो राज्य के अंतर्गत स्थापित किसी ट्रस्ट में काम कर रहा है तो वह किसी विदेशी राज्य से उपहार, भेंट और उपलब्धियां राष्ट्रपति की सहमति के बिना प्राप्त नहीं कर सकता।
अब आगे बात करते हैं स्वतंत्रता के अधिकार की, राइट टू फ्रीडम। ये आर्टिकल 19 से आर्टिकल 22 के मध्य है। सबसे पहले आता है आर्टिकल 19, जिसमें विचार और अभिव्यक्ति संबंधी कुछ स्वतंत्रताओं का उल्लेख है। इसमें आर्टिकल 19 के सब क्लॉज वन ए के अनुसार वाक का मतलब बोलने से है, जबकि अभिव्यक्ति का मतलब बोलने और चुप रहने के अधिकार के साथ साथ किसी पुस्तक के प्रकाशन, फिल्म निर्माण और लेखन भी इसके अंतर्गत आते हैं। अब आर्टिकल 19 के क्लॉज वन ए में प्रेस की स्वतंत्रता, राष्ट्रभक्ति को प्रदर्शित करने का अधिकार, जानने की स्वतंत्रता या राइट टू इंफॉर्मेशन भी शामिल है। अगला आर्टिकल है नाइनटीन वन बी, जो शांतिपूर्ण और निरायुध सम्मेलन की स्वतंत्रता देता है। अब इसमें नागरिक जुलूस, प्रदर्शन या सभा में भी बैठ सकते हैं और शांतिपूर्ण रूप से सार्वजनिक बैठक भी कर सकते हैं, लेकिन न्यायालय के अनुसार इसमें हड़ताल का अधिकार सम्मिलित नहीं है। आगे आर्टिकल 19 का क्लॉज वन सी कहता है, संगम, संघ और सहकारी समिति बनाने की स्वतंत्रता है। सहकारी समिति शब्द 97th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2011 के माध्यम से जोड़ा गया। इसी आर्टिकल के तहत दलों, मजदूर संगठनों आदि द्वारा दबाव समूह का निर्माण किया जाता है। समुदाय या संघ में राजनीतिक दल, क्लब, व्यापारिक संगठन, कंपनी और साझा फर्म आदि सम्मिलित हैं। आगे है आर्टिकल 19 वन डी, जो भारतीय राज्य क्षेत्र में सर्वत्र स्वतंत्रता पूर्वक भ्रमण करने की स्वतंत्रता देता है। मतलब कोई भी राज्य या दूसरा राज्य किसी भी निवासी को आने जाने से नहीं रोक सकता। अब इसमें संचरण में भारत के आंतरिक भूभाग में संचरण भी शामिल है और विदेश यात्रा भी शामिल है, लेकिन यह आर्टिकल भारतीय राज्य के अंदर ही संचरण में आता है, जबकि विदेश जाने का अधिकार जीवन के अधिकार में सम्मिलित है। आगे है आर्टिकल 19 वन ई, जिसमें भारतीय राज्य क्षेत्र में निवास करने और बस जाने की स्वतंत्रता है। आगे आर्टिकल 19 वन एफ जो है वह निरसित कर दिया गया, यह संपत्ति का अधिकार था। फिर आर्टिकल 19 वन जी जो है वह वृत्ति, आजीविका, व्यापार और कारोबार की स्वतंत्रता देता है। मतलब भारतीय नागरिक किसी भी भारत के स्थान में अपने कारोबार को शुरू कर सकता है, लेकिन इसमें नशीले पदार्थों के कारोबार की अनुमति नहीं है। अब ये संविधान में वर्णित विभिन्न स्वतंत्रता के अधिकार हैं, लेकिन ये अधिकार भी पूर्णतः स्वतंत्र नहीं है। इनमें भी कुछ प्रतिबंध लगाए गए हैं, जिसमें भारत की एकता और अखंडता, राज्य की सुरक्षा, विदेशी राज्यों के साथ मित्रतापूर्ण संबंध, लोक व्यवस्था और सदाचार, न्यायालय की अवमानना, मानहानि और अपराध को बढ़ावा देने वाले कार्यों को प्रतिबंधित किया गया है। इन प्रतिबंधों का उल्लेख आर्टिकल 19 क्लॉज 2 से लेकर आर्टिकल 19 क्लॉज 6 के बीच है।
आगे है आर्टिकल 20 जो अपराधों के दोषी व्यक्ति से संबंधित या आरोपी व्यक्तियों के अधिकारों की बात करता है। इसमें अपराधों के दोष सिद्धि से संबंधित संरक्षण के ये प्रावधान है कि निर्धारित दंड से अधिक दंड नहीं दिया जाएगा किसी भी अपराधी को, एक ही अपराध के लिए दो बार दंड नहीं दिया जाएगा और उनके ऊपर भूत लक्षित दंडिक विधान लागू नहीं होंगे। मतलब ऐसी कोई भी विधि जिनका निर्माण उस तारीख से पहले लागू कर दिया गया है, जैसे संसद ने कोई विधि 2013 में पास की लेकिन उसे वर्ष 2005 के किसी मामले में लागू किया जा रहा है, तो ये भूतलक्षी दांडिक विधि किसी अपराधी पर लागू नहीं होती है। हाँ, लेकिन राज्य कानून को भूतलक्षी प्रभाव दे सकता है, मतलब संपत्ति विवादों जैसे सिविल कानूनों को पिछली तारीखों से लागू किया जा सकता है। आर्टिकल 20 के क्लॉज 1 में है यह प्रावधान। आर्टिकल 20 में स्वयं के विरुद्ध गवाही देने के लिए भी बाध्य नहीं किया जा सकता आरोपी को, मतलब किसी व्यक्ति को शारीरिक और मानसिक रूप से प्रताड़ित करके अपराध कबूलने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता, लेकिन व्यक्ति स्वेच्छा से अपने विरुद्ध गवाही दे सकता है। लेकिन ऐसे अभियुक्त के विरुद्ध पाए गए शारीरिक निशान या चिकित्सकीय परीक्षण को उसके विरुद्ध साक्ष्य माना जाएगा। आर्टिकल 20 के क्लॉज 3 में कहा गया कि कोई भी व्यक्ति तब तक निरपराधी है जब तक उसे न्यायपालिका द्वारा दंडित नहीं किया गया। अब न्यायालय यह भी कहता है कि किसी भी व्यक्ति को अपराध परीक्षण के लिए नार्को, पॉलीग्राफी, ब्रेन मैपिंग और फिंगरप्रिंट जैसे विभागों को अपनाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। हाँ, लेकिन फिंगरप्रिंट और लिखावट को व्यक्ति के विरुद्ध साक्ष्य माना जाएगा। आगे बात करते हैं आर्टिकल 21 के बारे में। ये प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है। इसमें सरकार या कार्यपालिका किसी भी नागरिक की स्वतंत्रता में तभी हस्तक्षेप करेगी जब उसने देश में उपस्थित किसी विधि का उल्लंघन किया है। अब जीवन के अधिकार के अंतर्गत ही शिक्षा का अधिकार, आजीविका का अधिकार, यौन उत्पीड़न के विरुद्ध अधिकार, प्रदूषण मुक्त पर्यावरण का अधिकार, स्वेच्छाचारी हिरासत लेने और बंदी बनाए जाने के विरुद्ध अधिकार, विदेश जाने का अधिकार, निजता का अधिकार और इच्छा मृत्यु का अधिकार आ जाते हैं। इच्छा मृत्यु के अधिकार के बारे में जानें। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने 1996 में ज्ञान कौर बनाम पंजाब राज्यवाद में कहा कि जीवन के अधिकार में इच्छा मृत्यु का अधिकार शामिल नहीं है, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने उसे अवैधानिक माना। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इच्छा मृत्यु को नकारात्मक रूप में स्वीकारा है, जिसके अंतर्गत व्यक्ति को प्रदान किए गए तकनीकी यंत्र जैसे वेंटिलेटर हटाए जा सकते हैं, हाँ लेकिन सीधे इंजेक्शन देकर नहीं मारा जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में कहा कि व्यक्ति को गरिमामय इच्छा मृत्यु का अधिकार है। इसके दुरुपयोग को रोकने के लिए उच्चतम न्यायालय ने चिकित्सक के परामर्श और लिखित आदेश को अनिवार्य माना है। अब अगला आर्टिकल है आर्टिकल 22। इसमें बंदीकरण की अवस्था में संरक्षण की बात कही गई है, जिसके तहत कोई भी व्यक्ति जिसे गिरफ्तार किया जाता है तो उसे गिरफ्तारी का कारण पूछने का पूर्ण अधिकार है, विधि व्यवसायी से परामर्श करने का भी पूर्ण अधिकार है, साथ ही उसे 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत भी किया जाना चाहिए। हाँ, लेकिन यदि कोई व्यक्ति विदेशी शत्रु, गुप्तचर और निवारक निरोध का व्यक्ति है तो उस पर आर्टिकल 22 के प्रावधान लागू नहीं होंगे।
आगे है शोषण के विरुद्ध अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। इसमें आर्टिकल 23 एंड 24 आते हैं। आर्टिकल 23 का क्लॉज 1 कहता है कि भारतीय संविधान में मानव के दुर्व्यापार, बेगार, बलात्श्रम आदि पर प्रतिबंध है और इसका उल्लंघन एक दंडनीय अपराध है। अब यहाँ पर मानव व्यापार से क्या मतलब है? इसमें वस्तुओं के समान महिलाओं, बच्चों और अन्य पुरुषों की खरीद फरोख्त करना, महिलाओं और बच्चों का व्यापार या वैश्यावृत्ति, देवदासी और दास प्रथा आदि पर प्रतिबंध है। इसमें बेगार से मतलब है बिना पारिश्रमिक या कम पारिश्रमिक के आधार पर कार्य कराना। बेगार के अंतर्गत बंधुआ मजदूरी भी सम्मिलित होती है। अब इसमें एक बात ध्यान देने की है कि यदि राज्य लोक प्रयोजन या सार्वजनिक कल्याण के लिए अनिवार्य भर्ती या सेवा लागू करता है तब इसे शोषण नहीं माना जाता। हाँ, लेकिन इसमें भी धर्म, जाति, प्रजाति, वर्ग आदि के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये प्रावधान आर्टिकल 23 के क्लॉज 2 में है। अब इन आर्टिकल्स को लागू करने के लिए सरकार ने विभिन्न अधिनियम बनाए हैं, जैसे न्यूनतम मजदूरी एक्ट 1948, अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956, समझौता मजदूर एक्ट 1970, बंधुआ मजदूर श्रम व्यवस्था समाप्त अधिनियम 1976, समान पुरस्कार एक्ट 1976। हाल ही में न्यू वेजेस कोड 2019 और 2020 के कुछ कारखाने से रिलेटेड अन्य अधिनियम भी सामने आए हैं। आगे है आर्टिकल 24 जो शोषण के विरुद्ध बच्चों के अधिकार की बात करता है और बाल श्रम का निषेध करता है। आर्टिकल 24 के तहत विशिष्ट रूप से 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी कारखाने, खान या किसी संकटमय अथवा खतरनाक कार्यों में नहीं लगाया जाएगा। यह अधिकार राज्य और व्यक्ति दोनों के विरुद्ध है। वर्ष 2015 में संघ सरकार के कैबिनेट प्रस्ताव के अनुसार बच्चे घरेलू कार्यों में परिवार की सहायता कर सकते हैं, इसे बाल श्रम की श्रेणी में नहीं रखा जाता। हाँ, लेकिन ये याद रखिएगा कि बच्चों की प्राथमिक शिक्षा का अनिवार्य और निःशुल्क अधिकार शोषण के विरुद्ध अधिकार का पूरक ही है, जो आर्टिकल 21 का क्लॉज ए है। इस अनुच्छेद को लागू करने के लिए भी सरकार के द्वारा अनेक अधिनियम लागू किए गए थे, जैसे बच्चों का रोजगार अधिनियम 1938, प्लांटेशन लेबर एक्ट 1951, मोटर ट्रांसपोर्ट एक्ट 1951, खान अधिनियम 1952, व्यापार जहाज अधिनियम 1956, बीड़ी सिगार कार्य अधिनियम 1966, बाल श्रम अधिनियम 1986। अब शोषण के विरुद्ध अधिकार के संबंध में ही एम सी मेहतावाद में सुप्रीम कोर्ट ने बाल श्रम के संदर्भ में महत्वपूर्ण निर्देश जारी किए और न्यायपालिका ने यह भी निर्देश दिया कि बाल श्रम पुनर्वास कल्याण कोष का निर्माण होना चाहिए, जिसमें एक व्यक्ति बीस हजार रुपये जमा करेगा जिसने बच्चों को काम पर लगाया है। वह उस बच्चे के घर के वयस्क सदस्य को रोजगार प्रदान करेगा। इसके अलावा बंधुआ मुक्ति मोर्चावाद 1997 में सुप्रीम कोर्ट ने मजदूरों को उचित दर पर मजदूरी प्रदान करने का निर्देश भी दिया। साथ ही सरकार के द्वारा 23 फरवरी 2007 में राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग, national commission for protection of child rights का भी गठन किया गया। इसमें छह सदस्य हैं जिनका कार्यकाल तीन वर्ष का होता है। अब सुप्रीम कोर्ट ने विशाखा बनाम राजस्थान राज्य के महत्वपूर्ण वाद में यौन शोषण को भी शोषण का एक रूप माना है और प्रतिबंधित करने का निर्देश दिया है।
चलिए आगे बात करते हैं धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की, right to freedom of religion. ये आर्टिकल 25 से आर्टिकल 28 के अंतर्गत आता है। आर्टिकल 25 का क्लॉज 1 कहता है, संविधान में धर्म को अंतःकरण के रूप में मानने, आचरण करने और उसके प्रचार करने की स्वतंत्रता है। अंतःकरण की स्वतंत्रता कहती है कि कोई भी व्यक्ति ईश्वर या उसके किसी भी रूप को मान सकता है, वह अपने विश्वास और आस्था को सार्वजनिक कर सकता है और आचरण करने के अधिकार के तहत पूजा, धार्मिक अनुष्ठान, विचार का प्रदर्शन आदि शामिल होते हैं। साथ ही धार्मिक स्वतंत्रता में धर्म प्रचार की स्वतंत्रता भी सम्मिलित है। अब याद रखिए कि धार्मिक स्वतंत्रता निरपेक्ष नहीं है, इसे सदाचार, स्वास्थ्य और लोक व्यवस्था बनाए रखने के लिए प्रतिबंधित भी किया जा सकता है राज्य के द्वारा। आर्टिकल 25 के क्लॉज 2 के अनुसार धार्मिक अधिकारों के नाम पर सांप्रदायिक हिंसा और अश्लीलता की अनुमति नहीं दी जा सकती। इसके साथ ही संविधान में अंतर्निहित है कि धर्म से संबंधित लौकिक अथवा भौतिक विषय धर्म के मूल भाग नहीं है, बल्कि द्वितीयक भाग है, इसलिए राज्य के द्वारा धर्म को नियंत्रित किया जा सकता है। इसी के तहत कहा गया है कि संविधान में राज्य और धर्म के बीच का विभाजन एक तरफा है, क्योंकि राज्य तो धर्म को नियंत्रित कर सकता है, लेकिन धर्म और धार्मिक समूहों और संस्थाओं के द्वारा राज्यों के कार्यों में दखल संभव नहीं है। अब आगे धर्म परिवर्तन और धार्मिक स्वतंत्रता से संबंधित भी एक वाद है, स्टैनिस्लास वाद 1977। इसका बैकग्राउंड है कि उड़ीसा में 1967 और मध्य प्रदेश में 1968 में सरकारों ने एक विधि का निर्माण किया जिसमें यह व्यवस्था की गई कि लोभ, कपट, बल आदि के आधार पर धर्म परिवर्तन एक दंडनीय अपराध होगा, लेकिन कुछ लोगों ने इसका विरोध किया। तो इसी के तहत स्टैनिस्लास वाद में 1977 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उड़ीसा और मध्य प्रदेश सरकार द्वारा बनाई गई विधि वैधानिक है, मतलब कोई भी व्यक्ति व्यक्तिगत रूप से धर्म परिवर्तन कर सकता है, लेकिन लोभ, कपट और बल का प्रयोग उसमें नहीं किया जाएगा। अब आगे है आर्टिकल 26, इसमें धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता की बात कही गई है। मतलब कोई भी व्यक्ति या धार्मिक संस्थान धर्म से संबंधित कार्य कर सकता है, धर्म के प्रयोजनार्थ और धार्मिक दान की प्राप्ति के लिए संस्थाओं की स्थापना कर सकता है, धार्मिक कार्यों का प्रबंधन कर सकता है, चल और अचल संपत्ति का अर्जन भी कर सकता है और संस्थान संपत्ति का विधि के अनुसार प्रशासन भी कर सकता है। अब याद रखिएगा कि संपत्ति का अधिकार अब मूल अधिकार ना होकर वैधानिक अधिकार है, लेकिन धार्मिक संस्थाओं को अभी भी संपत्ति के अर्जन का मूल अधिकार प्राप्त है। आगे है आर्टिकल 26, जिसमें धार्मिक उद्देश्यों के लिए करारोपण पर प्रतिबंध है, मतलब किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता है। इसके तहत राज्य किसी धर्म विशेष के प्रोत्साहन के लिए कर या टैक्स नहीं लगा सकता और राज्य सरकारी धन को किसी विशेष धर्म या संप्रदाय की उन्नति के लिए उपयोग नहीं करेगा। लेकिन न्यायालय के अनुसार राज्य सभी धर्मों को समान महत्व देते हुए धार्मिक कार्यों और धार्मिक उत्सवों के प्रबंधन के लिए सरकारी धन का उपयोग कर सकता है। आर्टिकल 27 कर की उगाही पर रोक लगाता है, ना कि शुल्क की। अब कभी भी राज्य टैक्स लेता है तो उसके बदले व्यक्ति को सुविधा देने की गारंटी नहीं देता, लेकिन राज्य जब भी शुल्क लेता है तो उसके बदले आम लोगों को सेवाएँ प्रदान करता है, इसलिए राज्य धार्मिक सुविधाएँ प्रदान करने के लिए शुल्क ले सकता है।
आगे है आर्टिकल 28 जो शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा में उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता देता है। इसमें डिटेल की बात करें तो राज्य द्वारा निर्मित और पूर्ण वित्त संचालित किसी भी शैक्षणिक संस्थान में कोई भी धार्मिक शिक्षा नहीं दी जा सकती। जैसे केंद्रीय विद्यालय, केंद्रीय विश्वविद्यालय में किसी भी प्रकार की धार्मिक शिक्षा नहीं दी जा सकती, लेकिन किसी विश्वविद्यालय में एकेडमिक रिसर्च के लिए धार्मिक शिक्षा का प्रावधान हो सकता है, जैसे अनेक विश्वविद्यालयों में बौद्ध धर्म अनुसंधान केंद्र स्थापित हैं। इसके अलावा वे शैक्षणिक संस्थाएं जो राज्य द्वारा अनुदान और मान्यता प्राप्त हैं, तो ऐसी स्थिति में धार्मिक शिक्षा छात्र की सहमति से और यदि बच्चा अल्पवयस्क है तो बच्चों के अभिभावक की सहमति से धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है। अब ऐसी शैक्षणिक संस्थाएं जो किसी ट्रस्ट द्वारा संचालित हैं, उसमें धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है। आगे बात करते हैं संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकारों की। यह आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30 है। आर्टिकल 29 का क्लॉज 1 कहता है कि भारतीय नागरिकों के किन्हीं वर्गों को भाषा, लिपि और संस्कृति को बनाए रखने और उनके संरक्षण का अधिकार प्रदान किया गया है। लेकिन आर्टिकल 29 का क्लॉज 2 कहता है कि राज्य द्वारा वित्तीय सहायता प्राप्त शिक्षण संस्थानों में जाति, भाषा, प्रजाति और धर्म के आधार पर किसी भी व्यक्ति को प्रवेश से वंचित नहीं किया जा सकता। आगे आर्टिकल 30 शिक्षण संस्थाओं की स्थापना और उनके प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों के अधिकार की व्याख्या करता है। इसमें आर्टिकल 30 के क्लॉज 1 के अनुसार अल्पसंख्यक वर्गों को दो अधिकार प्राप्त हैं। पहला, भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यकों को अपनी शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना और उनके प्रबंधन का अधिकार है, और दूसरा, राज्य अल्पसंख्यक वर्गों की शिक्षण संस्थाओं के संपत्ति अर्जन पर निर्धारित राशि प्रदान करेगा। फिर आर्टिकल 30 के क्लॉज 2 में यह भी उल्लेखित है कि राज्य द्वारा शिक्षण संस्थाओं को दिए गए अनुदान में इस आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा कि वे अल्पसंख्यकों के प्रबंधन के अंतर्गत आते हैं। अब यहाँ अल्पसंख्यक शब्द से क्या मतलब है उसे देख लेते हैं। तो आर्टिकल 30 के अंतर्गत अल्पसंख्यकों का भाषा और धर्म के आधार पर उल्लेख है। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के अनुसार अल्पसंख्यकों का निर्धारण अखिल भारतीय रूप में नहीं होगा, अपितु राज्य के अनुसार किया जाएगा, क्योंकि भारत में राज्यों का निर्माण भाषाई आधार पर किया गया है। न्यायपालिका के अनुसार जिस समुदाय की संख्या 50% से कम है उसे अल्पसंख्यक की श्रेणी में रखा जाएगा। अब एक नोट याद रखिएगा कि राज्य के द्वारा किसी भी अल्पसंख्यक शिक्षण संस्था को उसी स्थिति में शिक्षण संस्था का दर्जा मिलेगा जब वह तीन संबंधित विषयों पर शिक्षा दे: सामाजिक विज्ञान, सामान्य विज्ञान और आर्थिक विज्ञान। अब बात करते हैं संपत्ति के अधिकार की, राइट टू प्रॉपर्टी। भारत के मूल संविधान में संपत्ति का अधिकार भाग तीन के मूल अधिकार में वर्णित था। आर्टिकल 31 के क्लॉज 1 के अनुसार किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही संपत्ति से वंचित किया जा सकता है। आर्टिकल 31 के क्लॉज 2 के अनुसार राज्य द्वारा व्यक्ति से संपत्ति अर्जित की जा सकती है, लेकिन उस संपत्ति के बदले उचित मुआवजा प्रदान किया जाना चाहिए सरकार द्वारा, और संपत्ति सार्वजनिक उद्देश्य के लिए ग्रहण की जानी चाहिए। आर्टिकल 19 1 एफ के अंतर्गत प्रत्येक नागरिक को संपत्ति के अर्जन और उसके विक्रय की स्वतंत्रता प्रदान की गई थी।
अब ये जानते हैं कि ये संपत्ति का अधिकार समाप्त क्यों किया गया? तो भारत में कल्याणकारी राज्य की स्थापना करनी थी, जिसमें नीति निर्देशक तत्वों को भी लागू करना था, और इसी के चलते भूमि सुधार कार्यक्रम को लागू करने के लिए, जमींदारी प्रथा के उन्मूलन के लिए संपत्ति को मूल अधिकार से हटाया गया ताकि सामाजिक न्याय की स्थापना की जा सके। अब संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार से इस तरह हटाया गया कि आर्टिकल 31 ए के माध्यम से संपत्ति के अधिकार को सीमित करते हुए कहा गया कि कृषि योग्य भूमि का अर्जन, खानों के लीज का प्रावधान, दो वाणिज्यिक घरानों के विलय की वाणिज्यिक संस्थाओं में उसके निदेशकों के शेयरों को नियंत्रित करने के प्रावधानों को संपत्ति के मूल अधिकार से बाहर कर दिया गया और यह कहा गया कि इस संदर्भ में सरकार किसी भी विधि का निर्माण कर सकती है जिसे मूल अधिकार का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। आर्टिकल 31 बी के अंतर्गत नौवीं अनुसूची का निर्माण किया गया पहले संविधान संशोधन अधिनियम 1951 के तहत। इसमें शामिल किसी भी अधिनियम अथवा नियंत्रणकारी प्रावधानों का मूल अधिकारियों के हनन के आधार पर न्यायिक पुनरावलोकन नहीं होगा और नौवीं अनुसूची में भूमि सुधार से संबंधित विधियों को सम्मिलित किया गया था। हाँ, लेकिन इसमें मुआवजा शब्द को परिभाषित नहीं किया गया था। आगे 25वें संविधान संशोधन 1971 के द्वारा मुआवजे शब्द को ही संविधान से हटा दिया गया और इसके स्थान पर राशि शब्द का प्रयोग किया गया। इसी संविधान संशोधन ने नया अनुच्छेद आर्टिकल 31 सी को जोड़ा, जिसमें कहा गया कि निदेशक तत्वों के आर्टिकल 39 बी सी को लागू करने के लिए मूल अधिकारों के अनुच्छेद 14, 19 और 31 का उल्लंघन किया जा सकता है। आगे 26वें संविधान संशोधन 1971 के द्वारा राजा महाराजाओं के प्रिवी पर्स या वार्षिक पेंशन को समाप्त कर दिया गया। बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को सीमित करते हुए कहा गया कि सभी नीति निर्देशक तत्वों को लागू करने के लिए मूल अधिकारों के आर्टिकल 14, 19 और 31 का उल्लंघन किया जा सकता है। और चौवालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत ही आर्टिकल 31 का क्लॉज 1, 31 का क्लॉज 2, 19 1 एफ संपत्ति के अधिकारों के भाग 3 के मूल अधिकारों से हटा दिए गए, जिसका मतलब है कि वर्तमान में कोई भी व्यक्ति संपत्ति के अधिकारों की रक्षा के लिए सीधे सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकता। चलिए अब आगे संविधान के मूल अधिकार में क्या अवशेष बचे हैं उनको देख लेते हैं। तो चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को अनुच्छेद 300 के काम में शामिल किया गया। अतः संपत्ति का अधिकार अब वैधानिक अधिकार है, मूल अधिकार नहीं। वैधानिक अधिकार का मतलब है कि सरकार द्वारा अब किसी विधि के निर्माण के बिना व्यक्ति से संपत्ति नहीं ली जा सकती। और संपत्ति के अधिकारों का अवशेष मौलिक अधिकारों में अभी भी है। वह इस प्रकार है कि यदि किसी अल्पसंख्यक शैक्षणिक संस्थान की जमीन अधिग्रहित की जाती है तो उसे बाजार दर पर राशि का भुगतान करना होगा। यदि किसी व्यक्ति की कृषि योग्य भूमि अधिग्रहित की जाती है जो यदि हदबंदी की सीमा के अंतर्गत है तो उस जमीन की कीमत का भुगतान सरकार को बाजार दर पर करना होगा। ये सारी बातें थी संपत्ति के वैधानिक अधिकार की। चलिए अब आगे बात करते हैं आर्टिकल 32 के अंतर्गत संवैधानिक उपचारों का अधिकार, right to constitutional remedies. Doctor B R Ambedkar ने आर्टिकल 32 को संविधान की आत्मा कहा है क्योंकि यह अन्य अधिकारों को प्रकार्यात्मक बनाता है। इसमें मौलिक अधिकारों के हनन की स्थिति में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पांच प्रकार की रिट जारी की जा सकती हैं। ये पांच रिट हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण हैबियस कॉर्पस, परमादेश मैंडमस, अधिकार पृच्छक क्यो वारंटो, उत्प्रेषण सर्टियररी, प्रतिषेध प्रोहिबिशन।
आर्टिकल 32 के अंतर्गत केवल उच्चतम न्यायालय को ही मूल अधिकार की रक्षा का प्रावधान है, लेकिन भारतीय संसद द्वारा भारत के अन्य न्यायालयों को भी मूल अधिकार की रक्षा की शक्ति प्रदान की जा सकती है, लेकिन इससे उच्चतम न्यायालय की शक्ति प्रभावित नहीं होनी चाहिए। अब सुप्रीम कोर्ट में पहले सिर्फ वही व्यक्ति अपने अधिकारों की रक्षा के लिए जा सकता था जिसका अधिकारों का हनन हुआ है, लेकिन वर्तमान में उसके अलावा तीसरा व्यक्ति भी किसी और व्यक्ति के अधिकारों के हनन के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर सकता है, या फिर किसी भी समूह के अधिकारों की रक्षा के लिए कोई समाज सेवी भी सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। चलिए अब विभिन्न पांच रिटों को डिटेल में जानते हैं। पहली है बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट या हैबियस कॉर्पस रिट। यह लैटिन शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है सशरीर उपस्थित होना। हैबियस कॉर्पस में बंदी बनाए गए व्यक्ति को न्यायालय सशरीर न्यायालय में उपस्थिति का आदेश बंदीकर्ता को देता है, जिससे न्यायालय बंदी बनाए जाने के कारण को जान सके। अब इसमें कुछ ऐसे भी मामले हैं जिसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका का प्रयोग नहीं किया जा सकता। इसमें पहला है यदि न्यायपालिका ने आपराधिक मामले में किसी व्यक्ति को सजा दी हो, दूसरा न्यायालय की अवमानना और संसदीय विशेषाधिकार की अवमानना का व्यक्ति दोषी हो, और तीसरा निवारक नजरबंदी के अंतर्गत बंदी बनाए गए लोगों के लिए इसका प्रयोग नहीं होगा। दूसरी रिट है परमादेश या मैंडेमस। यह भी लैटिन शब्द है जिसका अर्थ होता है आज्ञा देना। परमादेश के तहत ऐसे व्यक्ति को आदेश दिया जाता है जो किसी सार्वजनिक पद पर बैठा हो या उसका कोई अर्ध सरकारी कानूनी कार्य हो तथा उसने अपने कर्तव्य के पालन में लापरवाही बरती हो अथवा कार्य करने से मना कर दिया हो। यह आदेश उच्चतर न्यायालयों द्वारा निम्नतर न्यायालयों को भी दिया जा सकता है। हाँ, लेकिन राष्ट्रपति और राज्यपाल के विरुद्ध परमादेश रिट का प्रयोग नहीं किया जा सकता। आगे है अधिकार पृच्छा या क्यू वारंटो। क्यू वारंटो का प्रयोग किसी व्यक्ति को सरकारी पद प्राप्त करने के लिए प्रतिबंधित करने में होता है। क्यू वारंटो का मतलब है किस अधिकार से। अधिकार पृच्छा तभी जारी की जा सकती है जब पद सार्वजनिक हो और वह पद किसी कानून या संविधान द्वारा सृजित हो, पद निजी नहीं होना चाहिए और ऐसे व्यक्ति को पद पर नियुक्त करने में विधि का उल्लंघन हुआ हो। अब एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कोई गांव है, वहाँ के पंचायत में सरपंच का पद महिला के लिए आरक्षित है और वहाँ कोई महिला सरपंच ही है, लेकिन यदि उसके सारे कार्य उसका हस्बैंड या पति कर रहा होता है तो उसके पति पर क्यो वारंटो लगता है। आगे बात करते हैं उत्प्रेषण के बारे में। इसका मतलब है मंगा लेना या प्रमाणित करना। इसके तहत उच्चतम न्यायालय कोई भी मामला अपने पास मंगा लेता है। इसमें कुछ इस तरह के मामले शामिल होते हैं जब किसी न्यायालय ने अपने क्षेत्राधिकार का उल्लंघन किया हो या जब संबंधित मामले में निचले न्यायालय ने अपना निर्देश दे दिया हो, अतः उत्प्रेषण की रिट निर्णय देने के बाद में जारी की जा सकती है। सामान्यतः उच्चतम न्यायालय का मानना है कि इसका प्रयोग विशुद्ध प्रशासनिक मामलों में नहीं किया जाना चाहिए, परंतु बाद में वैधानिक और प्रशासनिक दोनों मामलों में उत्प्रेषण रिट का प्रयोग किया जाने लगा।
आगे बात करते हैं प्रतिषेध या प्रोहिबिशन की। यह भी लैटिन शब्द है जिसके द्वारा किसी कार्य के संपादन को प्रतिबंधित किया जाता है। यह निवारात्मक याचिका है। इसका प्रयोग न्यायालय द्वारा तब किया जाता है जब न्यायपालिका में मामला विचाराधीन हो, मतलब प्रतिषेध किसी वाद के पहले चरण में दिया जाता है। प्रतिषेध के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट निचले न्यायालय को संबंधित मामले में कार्य करने से रोक देता है। आगे जानते हैं पूर्व न्याय या प्राक न्याय या रेस ज्यूडिकेट के बारे में। यह भी लैटिन शब्द है जिसका अभिप्राय थिंग डिसाइडेड अर्लियर है। इसके अनुसार उच्चतम न्यायालय के द्वारा आर्टिकल 32 के अंतर्गत जिन वादों का निर्धारण किया जा चुका है उसे दोबारा उच्चतम न्यायालय के समक्ष नहीं लाया जा सकता। परंतु इसके कुछ अपवाद भी हैं, जैसे बंदी प्रत्यक्षीकरण के मामले में यह सिद्धांत लागू नहीं होता। इसके अलावा सबूत मिलने के आधार पर कोई भी बात उच्चतम न्यायालय के समक्ष पुनः लाया जा सकता है। चलिए अब आगे मूल अधिकारों पर प्रतिबंध की बात करते हैं जो आर्टिकल 33 और 34 में दिए गए हैं। इसमें आर्टिकल 33 के अंतर्गत सैन्य बलों के सदस्यों और सैन्य बलों के उन सदस्यों का जिनके द्वारा लोक व्यवस्था निर्मित होती है अथवा राज्य के द्वारा आसूचना से संबंधित संगठनों में शामिल कर्मचारियों के लिए अथवा आसूचना से संबंधित संचार व्यवस्था में कार्य करने वाले कर्मचारियों के मूल अधिकारों को सीमित किया जा सकता है। आर्टिकल 33 में यह भी प्रावधान है कि संसद को यह भी अधिकार है कि वह सैन्य बलों और अर्ध सैन्य बलों के सदस्यों के लिए मूल अधिकारों को प्रतिबंधित कर सकती है। इसके तहत संसद ने कुछ अधिनियम भी बनाए, सेना act 1950, air force act 1950, navy act 1950, BSF act 1968 और पुलिस फोर्स अधिकार परिसीमन अधिनियम 1966। ये है आर्टिकल 33। आगे आर्टिकल 34 के अंतर्गत भारत के किसी भी क्षेत्र में यदि सैन्य अधिनियम लागू है तो संसद को यह शक्ति प्राप्त है कि मूल अधिकार पर प्रतिबंध आरोपित कर सकती है। संसद विधि द्वारा सरकारी कर्मचारियों द्वारा किए गए कार्यों और उनके द्वारा पारित नियमों को वैध ठहरा सकती है। इस अधिनियम व सैन्य अधिनियम के अंतर्गत दिए गए दंड को वैधानिक बनाया जा सकता है। यह भारत के सभी क्षेत्र या पर्टिकुलर एक भाग में भी लागू किया जा सकता है। उदाहरण के लिए मणिपुर और जम्मू एंड कश्मीर में सैन्य बल विशेष शक्ति अधिनियम लागू है। इसमें अफस्पा अधिनियम या armed force special power act 1958 भी आता है। आगे आर्टिकल 35 है जिसमें कहा गया है कि भाग 3 को प्रभावी बनाने के लिए विधि विनिमय संसद करेगी। तो ये सारी बातें थी मूल अधिकारों की। अब इनसे संबंधित जितने भी वाद हैं, न्यायालय के वर्डिक्ट्स हैं, उन्हें हम अलग लेक्चर में देखेंगे। तो आज का लेक्चर बस इतना ही। लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। पहली बार चैनल पर आ रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, अभी बहुत कुछ आना बाकी है। तो आज के लिए चलता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for listening.